जैरदून के कुछ बजारों में और डिवन फॉर्मूले को लागू किया जा सकता है अगर वियापार मंडल दियों का पालन कराने में आठखल रहता है तो इस पर परशासन आगे की कारेवाही करेगा करोना का कोहराम थमने का नाम नहीं ले रहा लगातार बढ़ते मामलों ने परशासन और स्वास्त विभाग के परिशानियां बढ़ा दी हैं वही अब करोना अपने पैर और जादा ना पसा रहे इसके लिए परशासन शहर के हनमान चौक, पल्टन बाजार, जंडा बाजार और मौती बाजार में और इवन पालन को लागू कर सकता है दरसल बाजारों में करोना को लेकर बनाए गए नियमों का पालन नहीं हो रहा जिसको लेकर परिशासन ने व्यापार मंडल को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन और पार्किंग विवस्ताय सही करने के निर्देश दिये हैं और अगर इन देशों की पालना नहीं होती तो शहर में और इवन फार्मूले के चलते दुकानों को खुला जाएगा कुल विलाकर प्रिशासन की ओर से कोशिश यहीं की जा रही है कि बाजार में भीड को जैसे दैसे कम क्या जाए देखिए अभी जो मार्केट में लगातार हमें शिकायते में रही थी जंडा बजार और स्पेशली हनमान चौक पल्टन बजार वाला हमारा जो कंजेस्टेड एरिया है वहाँ पे सोशल डिस्टेश जो है उसका अनुपालन नहीं हो पा रहा है अभी जो हमने व्यपारी संगठन जितने हैं उनसे वारता की है और उसमें हमारे अलग-अलग पॉइंट जो है हमारे मुख्य बजार में वहाँ ने चिन्मित किये हैं उनमें हमारे द्वारा बैरियर्ज लगाए गए हैं वाहनों का मूवमिन जो है वो इन एरियास में थोड़ा सा कम करवाया गया है उनके लिए पार्किंग स्पेस चिन् सरकार अपील के जा रही है कि वो सरकार के और सुजारी सभी गाइडलाइन्स का पालन करें इसमें कोई दो रहा नहीं है कि लोगडाउन में मिली जूट के बाद को रोना के जो मरीज है उनकी संख्या में इजाफा नहीं हुआ है इसी को देखते हुए अब प्रशासन की सक् का स्वाइब का रहा नहीं है